राज्य मंत्री से कैबिनेट मंत्री बनी ममता भूपेश जी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। मैडम, पहली बार दलित वर्ग से चार प्रतिनिधियों को एक साथ यहाँ पर कैबिनेट में मौका मिला है, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, दलित समाज के लोगों को तो मौका मिला ही है इतिहास में पहली बार चार कैबिनेट बनने का, लेकिन मैं समझती हूँ सभी वर्गों का समावेश किया गया है हमारे नए कैबिनेट में। सभी समाज के लोगों को, सभी वर्ग के लोगों को अच्छा प्रतिनिधित्व मिला है, सभी रीजन के लोगों को मिला है। मैं समझती हूँ हम सब लोग मिल के हमारा ये लक्ष्य रहना चाहिए कि राजस्थान की जनता के वेलफेयर के लिए हम सब लोग मिल के काम कर सकें।
मैम, अब तक राज्य मंत्री और अब प्रमोशन हुआ है कि क्या कार्य अब प्राथमिकता पर रहने वाले हैं?
देखिए, जो विभाग मुझे दिया गया था और जिस मैंडेट के साथ में लोगों ने भावनाओं के साथ में कांग्रेस की सरकार बनाई थी, उस सरकार के प्रति हमें निश्चितता से काम करना, उन उम्मीदों पे खरा उतरना जो वोट दिए गए थे हमें जब 2018 में हमारी सरकार आई थी। और सोनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी ने बहुत से बातें हमें कहीं कि हमें कांग्रेस के सरकारों को इस तरह से कार्य करना है, तो उन सभी बातों का ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने कार्य किया। मेरे विभाग में भी बहुत नवाचार हमने करने की कोशिश की, जनता तक बेनिफिट्स पहुंचाने की कोशिश की। मैं समझती हूँ हमारा लक्ष्य 2023 है, हम दोबारा राजस्थान के अंदर कांग्रेस की सरकार लेकर आएंगे।
मैम, प्रियंका गांधी जी ने कहा था कि 40% महिलाओं को मौका मिला मिलेगा, लेकिन अभी हमारे यहाँ पर भी जो पूरा कैबिनेट और मंत्रियों का एक मंत्रिमंडल विस्तार हुआ है उसमें महज अभी 10% तक पहुँच पाए हैं हम।
देखिए, शुरुआत हमने की है महिलाओं की, हमारी साथी बहनों की संख्या बढ़ी है। और कांग्रेस की अगर हम बात करें महिलाओं के सम्मान के लिए, महिलाओं के उचित प्रतिनिधित्व के लिए, तो मैं समझती हूँ कि कांग्रेस पार्टी के नेताओं की जैसी सोच किसी की नहीं है। चाहे आज के दिन मैं राजीव गांधी जी को याद करना चाहूँगी, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री को, जिन्होंने लोकल बॉडीज़ के अंदर महिलाओं को आरक्षण आज से कितने साल पहले दिया। आज हम सब तरफ देखते हैं हमारे प्रधान, जिला प्रमुख, सरपंच, हमारे काउंसलर्स फिफ्टी पचास प्रतिशत महिलाएं हैं। ये कांग्रेस की सोच है। हमने प्रथम महिला राष्ट्रपति दी, हमने प्रथम लोकसभा स्पीकर मीरा कुमार जी दी, कांग्रेस ने प्रथम प्रधानमंत्री महिला आयरन लेडी इंदिरा गांधी जी बनाई। तो मैं समझती हूँ कि कांग्रेस कभी भी महिलाओं के प्रति दोहरी नीति नहीं रखती। महिलाओं को आगे बढ़ाने का काम कांग्रेस ने आज से नहीं, शुरू से किया है।
मैम, एक अंतिम प्रश्न में आना चाहूँगा, क्योंकि अब तक जो तीन साल का समय निकला है, उतार चढ़ाव, अस्थिरता का माहौल, क्या अब आगामी दो साल में अस्थिरता खत्म होते हुए 2023 लक्ष्य लेकर के चलेंगे?
देखिए, विचारों का मतभेद बहुत बार परिवार के अंदर हो जाता है, अस्थिरता की कोई बात नहीं थी। हमारी पार्टी, हमारे नेता और हमारे कार्यकर्ता, हम सब एक हैं। और आप ये देखिए कि ये उदाहरण देखने को मिला है, अभी लगातार पंचायती राज के चुनाव चले हैं पिछले दो साल से, जब भी चुनाव आए कांग्रेस को बहुमत मिला, कांग्रेस के प्रधान बने। और अभी छः उपचुनाव, आठ उपचुनाव हुए हैं जिसके अंदर से छः कांग्रेस ने जीती। और कांग्रेस ने तो इस तर, ये हमारी हालत श्रेष्ठता के दृष्टिकोण में इतनी अच्छी रही कि भारतीय जनता पार्टी की जमानतें जब्त हो गई, तीसरे चौथे नंबर पे उनको आना पड़ा। जो लोग बातें कर रहे हैं, बड़ी-बड़ी मन की बात करते हैं, कृषि कानून अभी वापस लिए उन्होंने, कांग्रेस ने ये आवाज़ उठाई, सोनिया गांधी जी ने पूरे देश भर में इसकी मुहिम रखी कि काले कानून वापस लिए जाएं। तो भारतीय जनता पार्टी की जो कथनी करनी है उसका अंतर जनता समझ चुकी है, जनता हमें सहयोग देगी। और मुझे लगता है कि निश्चित तौर पे जो मुख्यमंत्री जी का विज़न है कि 2023 में वापस कांग्रेस की सरकार बने, तो हमारी कार्यशैली, हमारे जो डिसीजंस हैं जनता के पब्लिक वेलफेयर के लिए, हमारा मैनिफेस्टो के अंदर जो हमने वादे किए, हमारी फ्लैगशिप योजनाएं जो धरातल पे हम लेकर आए हैं, चाहे चिरंजीवी योजना हो, चाहे कोविड के दौरान हमारी सरकार ने जो मैनेजमेंट किया राजस्थान की जनता के लिए, उसको पूरे देश के अन्य राज्यों के अंदर एक मॉडल के रूप में राजस्थान को देखा गया। वो हम सब लोगों के लिए गर्व की बात थी कि तकलीफ़ के समय में हमारी सरकार की जिम्मेदारी थी कि हम जनता को सहानुभूति के साथ में हर दृष्टिकोण पे सहयोग दे पाएँ और हम खरे उतरे। उसी के रूप में उपचुनाव के अंदर जनता ने हमें सहयोग दिया, साथ दिया, आशीर्वाद दिया और आने वाले वक्त में भी हम अपने मिशन की तरफ 2023 में पहुंचेंगे।
बिल्कुल, प्रमोशन के बाद अब यहाँ पर लक्ष्य है 2023 और उसमें किस तरह का प्रदर्शन कांग्रेस का रहेगा ये भी भविष्य के गर्भ में छिपा हुआ है। लेकिन फिलहाल मंत्रिमंडल विस्तार जो हो रहा है उसमें कहीं ना कहीं महिलाओं की जो भूमिका बढ़ाई गई है, उसके साथ साथ जो दलित वर्ग को यहाँ पर साधने के लिए चार मंत्रियों को यहाँ पर कैबिनेट में शामिल किया गया है, उसको लेकर के अब दलित वर्ग खासा उत्साहित नजर आ रहा है। जयपुर से अंकुर जाखड़, ETV Bharat.